हाई फ्रेंड्स आपके अपनी इंजोई इंडिया चैनल में आपका स्वागत है आज हमारे साथ जानिये हतेली में बनने वाले चांद से कैसा होगा जीवन साथी उंगलियों पर चांद बनने का मतलब हस्त रेखा का अध्यन करके हम अपने भविषय के बारे में जान सकते हैं सभी लोगों के हाथों के रेखाएं अलग-अलग होती है किसी की हाथ के रेखाएं मोटी होती है तो किसी की पतली और किसी की छोटी अगर किसी की हतेलियों में आधा चांद बनता है तो आईए जानते हैं इसका क्या मतलब होता है हतेली पर बनी हर्ट लाइन हर्ट लाइन से हम अपने भविशे और वेवाईक जीवन के बारे में जान सकते हैं हम हर्ट लाइन को देख कर यह भी जान सकते हैं कि हमारा वेवाईक जीवन कितना सफल होगा पार्टनर्स की आपस में बॉंडिंग कैसी होगी हर्ट लाइन से जाने अपना भविश्य अगर आपकी हर्ट लाइन छोटी उमली से लेकर दूसरी उमली पर जाकर खतम हो जाती है तो ये आपके भविश्य की घटनाओं के बारे में बताती है हथेलियों पर बना आधा चंद्रमा, जिसकी हाथ में आधा चंद्रमा बनता है, वे बड़े ही तेज दिमाग वाले और चामिंग होते हैं, हर परिष्थिती में अपने आपको ढाल लेते हैं, तथा इनका वेवाईक जीवन भी बहुत अच्छा होगा, हर्ट लाइन का सीधा ह होना, अगर आपके हाथ में हर्ट लाइन से चंद्रमा ना बनकर सीधी रेखाए दिखाए दे, तो इसका मतलब यह हैं, कि आप बड़े ही शांत प्रिय इंसान हैं, और शांत रहकर काम करने में विश्वास करते हैं, हर्ट लाइन का उपर होना, हतेलियों में हर्ट लाइन उपर नीचे हो तो ऐसे लोगों को बुजुर्गों का साथ पसंद होता है, और उनके साथ समय बिताना अच्छा लगता है, आपके दिल में बड़ों के लिए इज़त और सम्मान है, अगर आपको हमारी यह इंफोर्मिशन पसंद आई है, तो हमारे इंजोई इंडिया चैन यह लिए को लाइक, शेट, सब्सक्राइब करना ना बूले, थैंक यू